नमस्कार, क्यापिटल टिवी का खास शो यूपी का दंगल देख रहे हैं आप, मैं हूँ आपके साथ पूछा यूपी विधान सबाद चुनाओ को देश का सबसे महतपून चुनाओ माना जाता है और इस चुनाओ को लेकर सभी दलों ने अपनी तयारियां लगबग पूरी कर ली हैं इस चुनाओ में योग्य आदितनाथ दुबारा सियम बनने में काम्याब हो पाएंगे या अकलेश यादव बाजी मार ले जाएंगे, ये सवाल सभी के मनमे है चुनाओ में किसकी जीत होगी, किसकी होगी हार, ओपीनियन पोल से काफी कुछ साफ होता नज़र आ रहा है और आज हम आपके लिए फानल ओपीनियन पोल का रिजल्ट लेकर आए हैं तो आज यूपी के दंगल में इसी पर चर्चा करेंगे, चर्चा के लिए मार साथ स्टूडियो में मौझूद है क्यापिटल टीवी के एडिटर इन चीफ डॉक्टर मलेश कुमार डॉक साब बहुत स्वागर है कई तरह के ओपिनियन पोल के गए आज हम आपसे चर्चा करेंगे जी न्यूस के डिजाइन बॉक्स पानल ओपिनियन पोल की ये ओपिनियन पोल तो ये कह रहा है कि बीजेपी को 241 से 263 सीट वोटिंग परसेंटिस की बात करें तो 41 परसेंट और समाजबादी पार्टी की बात करें तो 130 से 151 सीट 34 पीजदी इनके हिसाब से बताया जा रहा है इस पर क्या कहेंगे आप देखे सबसे पहले तो आज सरस्वती पूजा है तो सबको उसकी बधाई और आज मैं ट्वीट देख रहा था समाजबादी पार्टी की तरफ से ऑफिस्यल ट्वीटर हैंडल पर वसंद पंचपी की बधाई भी दी गई लेकिन सरस्वती पूजा का नाम नहीं राजमीती इशारों में होती है पहला दो फेस समाजबादी पार्टी के लिए काफी इंपॉटन्ट है और उसके लिए आज हम लोग एक अलग से वेस्टर न्यूपी के लिए वीडियो भी बनाएंगे लेकिन ये जो पूरे उत्र प्रदेश का जो महौल लज़रा रहा है और सारे ये सिर्फ जी डिजाइन बॉक्स ही नहीं जितनी भी जो सर्वेज हो रहे हैं सब भारती जनता पार्टी को 39 से 41 परसंट वोट्स दे रहे हैं मेरा ये मानना है कि ये चुनाव अल्रेडी बाइपोलर हो चुका है बाइपोलर का मतलब ये हुआ कि आमने सामने की लड़ाई है अगलेश जादव और योगी आधितनाथ पर बाइपोलर का मतलब है कि समाजवादी पार्टी वर्सेस बीजेपी का सीधे सीधे टक्कर है अब ऐसे इस्थिती में जो वोट परसेंटेज है उसका क्या रोल होता है पिछली बार के गर हम बात करें तो यही 41% के आसपास भारती जिनता पार्टी को वोट्स मिले थे और पिछली बार यह यूपी के दो लड़के जो लड़ रहे थे उनको 31% वोट आया था ठीक और करीब 24% के आसपास 24 के आसपास मायावती ने भी वोट्स लिये थे मतलब पिछली बार मोटा मोटी एक त्रिकोनिय मसला चल रहा था और इसलिए जो सीटे आई वो कई लोगों को बकायदा अच्छम्बित करके कि 325 सीटे बीजेपी के पास और यह लोग तो 31 फीसिती पाकर भी 55 सीटों पे सिवट गए मायावती 24 परसेंट लाई लेकिन डबल डिजीट में नहीं पहुँ सकी है अब इसका मतलब क्या है और मोटा मोटी अभी भी गर आप देखे तो वोट परसेंटेज क्या बता रही है आप 41 परसेंट समाजवादी पार्टी को 34 परसेंट तो यह मसला तो कहीं जाता हुआ दिखनी रहा जो लोग यह कह रहे हैं कि जमीन पर बड़ा टफ कॉम्पेटिशन है टफ कॉम्पेटिशन है वो क्यों कह रहे हैं समझ में नहीं आ रहे हैं इसका मतलब ही तो हवा में सब कुछ चल रहा है अगर सर्वे जेन्विन है तो इसका मतलब यह है कि जमीन में कुछ नहीं बड़ा है और मैं आपकी बात और बता दूँ अगर एंटी इंकम्बंसी होती है कि कोई सरकार के खिलाफ हवा चल रही हो तो वो सर्वे में परिलिक्षित होता ही होता है आपको मैं एक एक इसांपल देता हूँ 2019 का चुनाओ सारे सर्वेज को आप देख ले सारे सर्वेज यह कह रहे थे कि जो एंडी ए है बीजेपी नहीं एंडी ए वो 230-235 से ज़्यादा नहीं जा सकता बहुमत आने का तो सवाल नहीं किसी सर्वे ने बहुमत नहीं दिया किसी एक जिट पोल ने भी एक दो को छोड़के किसी ने ये दावा तक नहीं किया कि मोदी सरकार को वापस जनता चुन के भेज रही है 300 की तो बात ही छोड़ दीजिए बीजेपी की सीटे 300 क्रॉस कर जाए ये चुनाओ से पहले कोई बोल ही नहीं रहा था क्या हुआ कौन सा कमाल हुआ था तो कमाल ये हुआ था कि देखिए ये जो सर्वे करने वाले लोग होते हैं बहुत दूर जाके नहीं करते हैं जादा से जादा ये अर्बन सेंटर्स पर करते हैं और जादा से जादा ये ब्लॉक लेवन तक जाते हैं गाउं के अंदर घुसके सर्वे करना वो नहीं करते हैं ये फिजिकली पॉसिबल भी नहीं है और भारती जंता पाटी ने क्या किया है इस दौरान कि जो गाउं में जो गरीब तक का है जिसने आज तक सरकारी योजनाओं का फायदा कभी देखा नहीं था जिनके नाम से पैसे तो आते थे अनाज तो आता था लेकिन सब दलाल अधिकारी नेता सब चट कर जाते थे लूट मची हुई थी तो वो एक बड़ा सेक्शन इस सर्वे से इस तरह के तमाम सर्वे से वो गाइब रहता है अब उसके बावजूद यह 41% 34% का गैप नज़र आ रहा है तो एक और इसमें नया एलिमेंट है वो एलिमेंट यह है कि अगर ट्रेंग्लर फाइट है तो सीटेंग इस हिसाब से नहीं आएगगे और अगर one to one है फिर मैं यह कह रहा हूँ कि यह चुनाओ और बीजेपी भरसे समाजवादी पार्टी है और अगर one to one है अभी डिफरेंस कितने वोट का पढ़ रहा है यह 7% का डिफरेंस पढ़ रहा है साथ परसेंट के डिफरेंस में तो आस्मान जमीन का फर्क हो जाएगा समाजवादी पार्टी अगर 34% वोट लाती है और बीजेपी 41% वोट लाती है समाजवादी पार्टी डबल डिजिट में नहीं जा पाएगी ये मेरे इस वीडियो को और मेरे इस कतन को नोट करके रख लें कि अगर 7% का डिफरेंस है तो भारती जनता पार्टी साड़े 300 सीट लेकर के आएगी और ये लोग 100 के अंदर पूरी तरह से बुक हो जाएगे और अगर हम इसको और भी रेसलाइस कर दें तो 300 प्लस पिछले बार कितनी सीट तो कहीं नहीं जा रहा पिछले बार भी इतनी वोट्स थे और इस बार चुके ये मामला आमने सामने का है तो सीटे और ज़्यादा बढ़ जाएगी अगर ये 1 to 1 है मैं बार-बार कह रहा हूँ इस तरह के मुकाबले के लिए आपको बड़े गोर से दिल्ली के आंकलों को देखना चाहिए बिल्कुल दूसरी पार्टियों की भी बात कर लेते हैं दूसरी पार्टिया कहां खो गई परफॉर्मेंस बिल्कुल जीरो नजर आ रहा है बियस्पी की बात करें तो से बारब फीजदी जिसमें से चार से नौ सीट का नुमान लगाया जा रहा है वहीं कॉंग्रेस सिर्फ और से छे फीजदी जिसमें से तीन और साथ सीट बस मैं इसलिए मैंने कहा अच्छा कि आपनी ये सवाल बियस्पी को लेकर के उठाया एक दिक्कत है सर्वेज में जो मैंने कहा कि चुकर ये सर्वेज अर्बन सेंटर्स और ज्यादा से ज्यादा ये ब्लॉक लेवल तक जाकर करके ये सर्वेज कर पाते हैं दूर दराज गाओं में वो नहीं कर पाते हैं तो सर्वेज में आप हमेसा देखेंगी कि वो बियस्पी का जो हार्ड कोर वोटर है जो गाउं में दलित बस्तियों में रहता है बिल्कुल ही घरीबी इस्थिती में रहता है जो सर्वे वाले का सवाल का जवाब भी ढंग से नहीं दे सकता सर्वे वाले जो सवाल पूछेंगे उनको समझ भी नहीं आएगा जो रात के अंधेरे में भी जाकर के हाथी को वोट करके आते हैं हाठ्कोर वोटरस है मायवती के इतना जो सारे लोग जो मायवती को बिलकुल कम आक रहे हैं वो ठीक है कि पिछली बार की तरह वो पूरी तरह में तो वो नजर नहीं आएंगी उनके वोटर सोचल मीडिया पर नहीं है उनके वोटर के पास फोन नहीं है उनके वोटर के पास उस तरह का वो इतने जादा है इसको कह सकते कि सामने आकर कि अपनी बातों को रखने वाले लोग नहीं है तो यह जो सर्वे है वो उसमें एक डि कई सारे सर्वेस बिहार में लालू प्रसाद यादब के बेटे को जिता रहे थे यही एरर था क्योंकि हम लोग वहाँ बिहार को हम लोगों ने बहुत एक्स्टेंसिबली कवर किया था हम लोग खुद जमीन पे वहां जाकर ग्राउंड में जाकर रिपोर्ट कर रहे थे नितिश कुमार भी नहीं किसको भोट दोगी दादी तो सीधे वो भोती थे मूदी उसके अलावा कोई नहीं तो ये जो सर्वेज जुआ रहे हैं ये सर्वेज बहुत ही ज्यादा चिंता जनक के स्थिति बता रहा है किसके लिए समाजवादी पार्टी के लिए और अगर यही ट्रेंड रहा क्योंकि नाव अब बहुत ही आप क्रूसियल जंचर पे पहुँच गये हैं पहला दो फेज दो दिन तीन दिन के बाद परचार परसार भी बंद हो जाएगा दस तारीकों पहली वोटिंग होनी है और जो महौल अभी दिख रहा है वो महौल भारती जंता पार में है और महौल देखकर वोट करने वाले वो बीस फिसदी लोग होते हैं जिनको लगता है कि भाई जो जीत रहा है उसी को वोट दे दो अपना वोट हम बरबाद नहीं करेंगे तो यह सर्वे इस हिसाब से इसको आप इंटरपेट करते हैं यूपी के दंगल में मुख्यमं सत्री की कुरसी पर विराजमान होते हुए तो बस योग्याधितनाथ ही नजर आ रहे हैं ख्लेश तो दूर दूर तक नहीं है योग्याधितनाथ को 47% लोगों की पहली पसंद बताया जा रहा है 47 is a huge number अब अगर आप देखे हैं जो सर्वे करने वाले होते हैं वो सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हैं कि आप 22% Muslims को भी आप cover करें जो अपोरेंट का जो बोर्ट बैंक है उसको भी आप ध्यान में रख करके 47% चार दिन के बाद polling होनी है और आपका जो nearest प्रतिदुन्दी है वो कहां तक है वो 34% मतलब 15-14% के आस पास का डिफरेंस है 14% का ये जो फासला है ये फासला बता रहा है कि योगी आदित नाथ पर से मुख्य मंत्री के खिलाफ कोई नाराजगी नहीं है और जो चैलेंजर है वो चैलेंजर अपने आपको आप देखिए डिफरेंस कम से कम आपकी कहें कि टफ कॉम्पूटिशन तब होता जब डिफरेंस 5% 7% का हो 4% का हो तो बास समझ में भी आती है लेकिन अगर 14-14% का डिफरेंस निजर आ रहा है यह तो बड़ा डिफकल्ट हो जाएगा अख्ली स्यादव की जिए और जैसे जैसे समय बीत रहा है अख्ली स्यादव के प्रचार्थ तंत्र में वो आप यह समझे है अज सुना जैन चौधरी चले गए इलेक्शन कमिशन के पास कि उनके नाम से कोई पोस्ट कर रहा है वह आप लोग भी पोस्ट कर रहे हो सारे लोग जो है वो अबबा फ़ला रहे हैं सोसल मीडिया के ऊपर इसमें कोई पीछे नहीं है आप सोसल मीडिया की लड़ाई में आप दाख्फुट पे आ गये हो वहां भारदियनता पार्टी के पास रिसोर्स हैं लोग हैं अपने मन से काम करने वाले भी लोग हैं तो ये दिक्कत है और दूसरी दिक्कत मैं आपको बता दूँ आगे चलकत के और भी बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ेगा कि जो जितनी छोटी छोटी पार्टियां हैं उनके पास तो ये सोशल मीडिया और इसमका तंत्र ही नहीं है वो लोग अपने जो उमिदवार हैं उनके लिए कैसे परचार परसार करेंगे जो कास्ट के नाम पे इसके नाम पे इधर का सेटिंग उधर का सेटिंग तो ये तो बड़ी दिक्कत हो रही है अकले सेदब के पास अगर इतना भी रहता कि भई लोग औरेलिया कर रहे होते ये कर रहे होते एक महल बनता है उससे रोटस उसे महल नहीं बनता मीडिया में भी हर जगा आप देखी उनके पास ज़्यादे लोग है होता क्या क्या प्रचार प्रसार का माध्यम क्या रह गया सैसल मीडिया हो गया और फिर टेलीविजन हो गया टेलीविजन पे ये लडाई ही जो है वो बहुत ही Boston है उसस्प्लि भारति इंदा पार्टि क्या वो उसमें वर्चस हो है एक तो सरकार है उसकी वज़े से भी होता है दूसरी बात जो सबसे एहम चीज़ है जो सबसे मूल बात है वो यह है कि आपके पास तीन ऐसे लीडर है जो कहीं भी जाएंगे वो मीडिया को उसे उन्हें दिखाना मजबूरी है मजबूरी क्यों है मजबूरी इसलिए कि वो टी आरपी देता है एक ने दिखाना सुरू कि आप बाकी सब को दिखाना वो बाकी वो आप इधर उदर जाई नहीं सकते प्रदान मंत्री मोदी हैं अमिशा हैं योग्यादितनात हैं अब बाकी को मैं छोड़ दे रहा हूं कि रा यह फील्ड के उपर केंपेंड कर रहे हों कोई रैली कर रहे हों कहीं वो रोड़ सो कर रहे होंगे कौन टेलेविजन वाला नहीं दिखाएगा वो तो मजबूर है द्रवाज उसकी ट्यार पर चले जाएगगा उस तो कोई देखेगा यह नहीं मायवती करनी रही दूसरा क्या यह सोची राजबर करे राजबर अगर वो रोड़ सो करेगा वो रैली करेगा वह हम लोग 20 साल से इस इंड़स्ट्री में है टेलेविजन में आप दिखाएंगी राजबर के वो लाइफ बिल्कुल नहीं आटी अलनेस पैसे वोसे देखर क्यों दिखाएगा दर्सकों को भगाना है थोड़ी एक बज़ गया अखलेश चादव अब अखलेश चादव एक तरफ अखलेश चादव अखलेश चादव अखलेश चादव वो तीती जगह वो उनका लाइफ चलता है आप एक जगह रहते हैं और दूसरा इन सेक्ट जैन्त चौधरी को भी कोई लाइफ नहीं दिखा रहा तो एक तो प्रचार का जो माध्यम बच गया है अकेला टेलेविजन सोशल मीडिया सोशल मीडिया में उनके पास पहले से अकले स्यादव की बात कम लग लोगों तक पहुंच पा रही है और इनके जरीए जो है तीन-तीन बड़े-बड़े जो लीडर्स है उसके जरीए जो है तो ये एलेक्शन किसी भी मने हर हिसाब से ये मुझे तो साफ-साफ दिख रहा है कि भार्तियंतर पार्टी के पक्ष मे सारी चीजे हो रही है कोई नॉर्मल लीडर नहीं है यदा-कदा इस तरह के कोई महिला वह भी दलित परिवार से उटके इतनी बड़ी सक्सियत बनती है और वह एक एतिहासिक महिला है ये दम ध्यान में रखिएगा कोई भी आदमी मैवती भले डाउन है अभी लेकिन उससे उनकी राजनीती का आ दिखती है ना समाझवाधी पार्टी कर सकती है इसमचारमी का स्प्सक्राइब समाजबादी पार्टी से लड़ती हुए नजर आ रही है मुसलिम वोट जो है 20% का आसपास वह एंड ब्लॉक वह समाजबादी पार्टी के पीशे चला गया इस इस दो अली तिंग जो मैं शुरू से कह रहा था जब दंगल हम लोग ने शुरू किया था कि मुसल्मान तो वही वोट करेगा जो भारती जनता पार्टी को हरा है मुसल्मान अपने लिए वोट नहीं करता मुसल्मान भारती जनता पार्टी को हराने के लिए वोट करता है और जो कोई भी पार्टी जो बीजेपी से बिलकुल लड़ती हुए नजर आती है को हराती हुए नजर आती है पू मुस्लिम वोट पीछे चला गया मुस्लिम वोट पीछे गया लेकिन मायवती का जो अपना आधार है उसमें कुछ तो कुछ जातियों का तो कुछ पलायन हुआ है अधर्वाइस मोर और लेस वो एक इंटक्ट एक जिसो कह सकते कि मायवती अपने नाम से लोगों को लेकर क्याती है प्रियंका वाडरा और दूसे इस तरह के लीडर जो है किल लोन को तूरिस्ट नेता कहने लगें विल्कुल ही कहेंगे वाठीकिए यह टar को यूपी्ट केंदर तो आप कोई की तता नहीं है माया बती के पैर के नाखून के बराबर नहीं है प्रेंका वाडरा उनकी सक्सियत जो राजनिती में जो उन्होंने अचीव किया है तो ये कहानी है वैसे मैं आपको बता दूँ चुनाओ आते हैं जाते हैं कोई पार्टी दो बार जीत जाए तीन बार जीत जाए तीन बार हार जाए उससे कोई जुसको कहते हैं कि फाइनल कंक्लूजन नहीं निकाला जा सकता यही बीजेपी 2009 में फोर्थ नमबर की पार्टी थी यूपी के अंदर यही कॉंग्रेस पार्टी 2009 के लोगसभा चुनाओं में नमबर वन पार्टी थी आप यह फर्क समझे पिछली बार ही लोगसभा में 2019 में मायवती को ज़्यादा वोट था है तो यह सारी चीजे हैं अपनी जगा पे हैं लेकिन जो अभी हम लोग इनलाइस कर रहे हैं कि जो सर्वे क्या कह रहा है सर्वे की चीज कह रहा है बाबा इस बैक अपने चीफ मिनिस्टर के चेंबर में वो बापस बैठे बिलकुर और सरश्वती मा का आश्रवाद भी मिल रहा है धन्यवाद हमारी स्कार शो यूपी के दंगल में फिलाल इतना ही तमाम ख़बरों के लिए देखते रहे है कैपिटल टीवी का ही चानल कैपिटल टीवी उत्रदेश नमस्कार